रूपा देवी, रूपा देवी पूछ रही हैं, सर मेरी सास मुझसे सारा दिन काम कराती हैं, एक मिनट भी बैठने नहीं देती हैं, क्या पिछले कार्मिक होगा या नया वो क्रिएट कर रही हैं अपने लिए? बहुत अच्छा, आज के शो का अभी तक का सबसे अच्छा क्वेश्चन है, सबसे अच्छा क्वेश्चन यही है। Thank you very much Rupa ji. देखिए, इसमें दोनों चीजें हैं। आप अपना कार्मिक अकाउंट का तो भुगतान कर रहे हो तभी आप उनके पास में आए हो, नो डाउट। अगर आपकी सास उस चीज का एडवांटेज ले रही है, मतलब वो कैसे रिएक्ट कर रही हैं, तो जैसा आपने लिखा कि वो क्रिएट कर रही हैं, तो बिल्कुल कर रही हैं। फिर आप भी उनसे कराओगे, क्योंकि कर्मा की प्लेट कुछ इस तरह से वर्कआउट करती है जैसे कि तैसा, यानी कि टिट फॉर टैट। तो बिल्कुल आपकी बातों में आपका आंसर है। और प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि और जैसा वो करा रही है बस करते जाओ, हद पार ना होने तक। जब आपको लग जाए कि सर से पानी गुजर रहा तो बिल्कुल स्टॉप कर दो। आप एक इंसान हो, इसलिए कोई भी कार्मिक अकाउंट अगर पेंडिंग भी रह जाएगा, अगर आप पूरे दिन काम कर रही हो, बैठ नहीं सकते, अच्छे से खा नहीं सकते, तो कोई यूज नहीं है दुख झेलने का। बस फिर भी इसमें भी क्या कर सकते हो, अच्छे से रिएक्ट कर सकते हो। ऐसा रिएक्ट मत करो। अगर जो इंसान आपके साथ में ऐसा कराने के लिए तैयार है, आपको पूरे दिन बिना बैठे काम कराने के लिए, तो उसको दुख भी नहीं होगा। तो आप कुछ रेसिस्ट कर सकते हो, कुछ मतभेद भी पैदा कर सकते हो, आप अपनी बात रख सकते हो उनके आगे कि नहीं अब मैं ऐसा नहीं कर सकती, लेकिन जब आपको लगे तब। अभी अगर आप गलत तरीके से रिएक्शन दोगे तो सेम चीज जो पहले चढ़ी हुई थी वो आज फिर कंटिन्यू हो जाएगी। तो प्लीज ऐसा मत करना। लेकिन उनके लिए मैं प्रे करूंगा कि उनको सद्बुद्धि आए, कम से कम वो आपका मिसयूज ना करें। काम तो सब करते हैं, तरह तरह के काम करते हैं, लेकिन किसी को जानवरों की तरह ट्रीट ना करो। रेनू कौर, सब ठीक है पर कभी कभी अपसेट हो जाती हूँ जब से बेटा गया मेरा। Okay, thank you for sharing and thank you for joining with me Renu Kaur ji. जी बिल्कुल मैं समझ सकता हूँ, ये सबसे बड़ा दुख है जब एक माँ अपनी कोख से जन्मी औलाद को खोती है। तो मैं ये समझ सकता हूँ, ये सबसे, हम अपने पेरेंट्स को खोते हैं तब भी एक दुख है, हस्बैंड को खोते हैं तब भी एक दुख है, लेकिन उन सब में ये सबसे बड़ा दुख है। बच्चे के लिए जब माँ जाती है तो जाते जाते भी बहुत कुछ करके जाती है, और वो बच्चा संभल भी जाता है, लेकिन एक माँ जो हर तरह के दर्द झेलने के पश्चात में उसको जन्म देती है और उसके पश्चात अगर वो उसके पास से चला जाता है तो यस, ये बहुत पेनफुल है। लेकिन आप हमारे साथ बात कर सकते हो, अपने जो जिज्ञासा है उसको शेयर कर सकते हो, सारा प्रोसेस पूछ सकते हो, मेरी वीडियो के थ्रू खुद को अवेकन कर सकते हो। इस पूरे प्रोसेस को जानने के पश्चात आप भी अपने लाइफ का जो पर्पस है उसको जान सकते हो। उससे आपको मदद क्या मिलेगी कि आप उस चिड़चिड़ेपन स्वभाव से छुटकारा पा, पालोगे जो आपको आज परेशान करके रखता है कि मेरा एक बच्चा था जो यहाँ से क्यों चला गया। आप अगर उस क्यों के पीछे भागोगे तो बहुत कुछ प्राप्त कर लोगे। उस बच्चे को तो फिर से प्राप्त नहीं कर सकते, लेकिन उस क्यों के पीछे जानने से आप अपनी लाइफ का पर्पस को जरूर प्राप्त कर लोगे। और वही सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका बच्चा अपनी लाइफ के लिए इंडिविजुअल अपनी लाइफ जर्नी के लिए या अपने जन्म कर्म के लिए, लाइफ साइकिल के लिए जिम्मेदार है। आप अपनी के लिए जिम्मेदार हो, मैं अपनी के लिए जिम्मेदार हूँ। तो प्लीज क्यों के पीछे भागिए, अपनी आई के पीछे भागिए कि मैं कौन हूं। अगर वो बच्चा आपका ही था, आपको जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, हम सबको एक पिंजरे में रखा गया है, और पिंजरा इस जन्म को कह लो या एक अटैचमेंट का नाम का पिंजरा कह लो। जब वो पिंजरा बन रहा होता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है, और जब उस पिंजरे में स्पेस नहीं रहता या वो फट जाता है तो हमें बहुत बुरा लगता है। तो आप इसको कुछ इस तरह से समझिए, और जब आप उस पिंजरे की हकीकत जान जाओगे, इस जन्म की या इस लाइफ की हकीकत जान जाओगे, तब आपका दर्द स्वाभाविकली कम होना स्टार्ट हो जाएगा। सो, इन बातों पर कुछ थोड़ा गौर कीजिए, आपको मदद मिलेगी।